Hello everybody, hope so आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो ढेर सारी पॉजिटिविटी के साथ और ख़ुशी के साथ। और जैसा कि आपने टाइटल में देख लिया होगा, ये आपकी मैरिज प्रिडिक्शन है अगेन, पर ये आपकी मैरिज प्रिडिक्शन है ARRANGED MARRIAGE होगी या लव मैरिज होगी इसके बारे में जो ये रीडिंग है। शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि मैं Instagram पे भी हूँ, तो मुझे Instagram पे जाके जल्दी से फॉलो कीजिए क्योंकि मैं वहाँ पे टैरेट गाइडेंस देती हूँ डेली। दूसरी बात, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर यहाँ से मत जाना <laughs> और लाइक भी कीजिएगा मेरे इस वीडियो को, इससे मुझे ये पता लगता रहता है कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है कि नहीं। और अगर आपके कोई सजेशन है तो वो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। तो चलिए हम ये रीडिंग शुरू करते हैं। मैं इसका जो, अ, पिक्चर होगी इन तीन पाइल की वो अभी अपलोड कर दूंगी और आप उनमें से देख लेना कि आपको कौन सी चूज़ करनी है। ये फर्स्ट पाइल है, ये सेकंड पाइल है, ये थर्ड पाइल है। ये ब्राउन स्टोन है, ये वाइट स्टोन है और ये ग्रीन स्टोन है। तो इनमें से जो भी आपको पसंद आता है आप वो चूज़ कर सकते हैं। और अब हम आपसे मिलते हैं आपकी पाइल की रीडिंग के टाइम। ऑलराइट, होप सो आपका दिन अच्छा गया हो। और ये है आपकी मैरिज प्रिडिक्शन कि आपकी ARRANGED MARRIAGE होगी या लव मैरिज होगी। तो शुरू करते हैं जल्दी से। ऑल राइट, थॉट्स। <laughs> सोचना कि मेरी कब शादी होगी, सोचना मेरी ARRANGED MARRIAGE होगी या लव मैरिज होगी, कैसी मेरी मैरिड लाइफ होगी, आप बहुत बहुत ज़्यादा सोचते हो और it's okay, it's totally okay. Covid ने हमें ओवर थिंकिंग के लिए तो बहुत मजबूर कर दिया और जब हम अकेले बैठे होते हैं तो हमें यही फील हो रहा होता है काश मेरा भी कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड होती होता, ऐसे ये थॉट्स चलते हैं। फिर शा-, आगे चल के थोड़े शादी के भी थॉट्स आ ही जाते हैं मन में, you know, चलता ही रहता है कुछ ना कुछ। तो मेरे अकॉर्डिंग आप बहुत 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 ज़्यादा सोच रहे हो इस टाइम पे कि मेरी जो शादी होगी वो कैसी होगी वगैरह वगैरह, स्पेशली ARRANGED MARRIAGE होगी या लव मैरिज होगी। तो हम देखते हैं आपकी ARRANGED MARRIAGE होती है या लव मैरिज होती है थ्रू टैरेट। पाइल नंबर वन की एंजल्स, पाइल नंबर वन की ARRANGED MARRIAGE होगी या लव मैरिज होगी। Alright, hmm, okay, king of swords, six of cups, four of swords, ten of cups. My god, very nice cards, very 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 nice cards. Okay, ये मुझे ना love marriage kind of situation लग रही है क्योंकि यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि इन पास्ट आपका जो आपका हार्ट ब्रेक हुआ हो या आप कुछ ऐसे एक रोमांटिक हार्ट ब्रेक भी हो सकता है या फिर कोई आपकी ऐसी फ्रेंडशिप हो सकती है जो आपको बहुत ज़्यादा ना एक दुख दे के गई हो, फ्रेंडशिप वो टूट गई हो, तो कुछ इस तरह का मुझे लगता है कि कुछ हुआ था आपके पास्ट में जहाँ पे आपका हार्ट ब्रेक हुआ हो सकता है, या कोई फ्रेंडशिप से, मतलब इन जनरल कोई फ्रेंडशिप टूटी हो जिसकी वजह से आपको ट्रस्ट इश्यूज हो गए हों, तो कुछ इस टाइप का सिनेरियो मुझे लग रहा है। जो आपके पर्सन होंगे ना, ये देख रहे हैं टेन ऑफ कप्स का जो कार्ड्स है, ये बहुत सुंदर कार्ड है। ये कार्ड बताता है कि जो भी आप कुछ सोच रहे हो, जो कुछ भी सोच रहे हो, वो आपको सब मिलेगा। अगर आप शादी की सोच रहे हैं और अगर आप एक अच्छी फैमिली लाइफ के बारे में सोच रहे हैं तो वो आपको सब कुछ मिलेगा, ये बात पक्की है। और जो आपके पर्सन होंगे ना, आपसे बड़ा इनोसेंट लव करेंगे। ये मैं जो ये कार्ड है सिक्स ऑफ कप का, इसको मैं सोलमेट कार्ड भी मानती हूँ, क्योंकि ये सोलमेट जो रिलेशन होता है ना, सोलमेट रिलेशन बहुत ऑपोजिट टाइप होता है। अगर एक फायर है तो दूसरा वाटर होगा, तो जो एक दूसरे को कंप्लीट करते हैं ना जो दो लोग, उसको हम सोलमेट कनेक्शन कहते हैं। तो मे बी ऐसा हो सकता है कि एक बहुत ज़्यादा इमोशनली अपनी इमोशन से काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड है, एक पर्सन इतना ज़्यादा इमोशन से कनेक्टेड नहीं है, काफ़ी प्रैक्टिकल है, काफ़ी ज़्यादा अथॉरिटेटिव है, cut straight to the point, इस टाइप के पर्सनालिटी के आपके स्पाउस हो सकते हैं। बहुत स्टॉटिक फेस रखने वाले, और इनका ड्रेसिंग स्टाइल भी काफ़ी अच्छा हो सकता है। और अगर आप इनसे फर्स्ट टाइम मिले ना, तो इनकी जो इनका जो फेस होगा ना, काफ़ी स्टॉटिक फेस होगा, मतलब इमोशनलेस टाइप फेस होगा इनका। ऐसा लगेगा गुस्सा इनकी नाक पे रहता है, बट असल में वो बात नहीं होगी। ये, ये भी अप, ये इमोशंस को, ये वैसे कम इमोशनल इंसान है जिनसे आपकी शादी हुई, ये थोड़े कम इमोशनल इंसान हैं, ये बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है अपनी लाइफ में, और ये मटीरियलिस्टिक भी हैं। अगर मुझे ऐसा लगता है कि ये बिज़नेस वर्ल्ड में ज़्यादा होंगे एज़ कंपेयर टू जॉब, मुझे ऐसा लगता है इनका खुद का बिज़नेस होगा और काफ़ी बिज़नेस माइंडेड पर्सन होंगे ये पर्सन आपके स्पाउस, और काफ़ी ना स्ट्रेट टू द पॉइंट आने वाले। ये वो इंसान नहीं है जो रिलेशनशिप में you know आते जाते हैं, ऐसे नहीं है। ये अगर कमिटमेंट कर देते हैं तो कर देते हैं, अदरवाइज़ ये उस रिलेशन में, रोमांटिक रिलेशन में आपके साथ आएंगे ही नहीं। और अगर आते हैं तो आपको शायद ये you know एक हफ्ते बाद या एक दो महीने बाद ही ये कह दें कि you know what, you are gonna be my spouse. ये उस तरह के इंसान हैं, ये कह देते हैं, ये ये खेलने में विश्वास नहीं करते, ये सीधा ही directly straight to the point वाले पर्सन है। तो ये डायरेक्ट कह देंगे कि you are gonna be my spouse, we are gonna get married. तो इस तरह के ये पर्सन है और बहुत सोलमेट कनेक्शन, क्योंकि आप जो है ना काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हैं, आप काफ़ी ज़्यादा और आप काफ़ी ज़्यादा ना केयरिंग, नर्चरिंग है। वेयर एज आपके जो पार्टनर होंगे वो थोड़े कम इमोशनल होंगे, वो ज़्यादा प्रैक्टिकल होंगे। तो एक तरह से आप एक दूसरे को कंप्लीट करोगे। अगर एक कम इमोशनल है तो दूसरा ज़्यादा इमोशनल है, तो उसके जो एक कॉम्बिनेशन होगा, आप जो पार्टनरशिप होगी आपकी, काफ़ी बैलेंस्ड पार्टनरशिप मुझे यहाँ देखने को मिल रही है और आपकी एक हैप्पी फैमिली ज़रूर होगी और ये एक love marriage kind of situation ही है। हम कुछ और टैरो कार्ड से देख लेते हैं कि आपके स्पाउस का नेचर कैसा होगा या वो उनके बारे में और कोई अगर हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। पाइल वन के स्पाउस के बारे में इंफॉर्मेशन। ऑलराइट, ओके, काफ़ी ज़्यादा ना अगेन अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटिस्ट है आपके जो स्पाउस हैं, काफ़ी गोल ओरिएंटेड पर्सन है, इनके पास बहुत क्रिएटिव आइडियाज़ हैं, पैसों की अहमियत जानते हैं अगेन, और काफ़ी ज़्यादा स्टेबल मैच्योर इंसान होंगे ये। बट अगेन बिजनेस वर्ल्ड में काफ़ी cut to the point, cut cut throat होंगे, मतलब ये दूसरों के फीलिंग के बारे में नहीं सोचेंगे, सीधा अपना पॉइंट रख देंगे, अपने जो मन में बात है वही बाहर है, ये नहीं है कि अंदर कुछ बाहर कुछ, ये वैसे इंसान बिल्कुल भी नहीं है। तो ये थी पाइल नंबर वन आपकी रीडिंग, आपकी होगी लव मैरिज जैसा कि मुझे टैरो बता रहे हैं। और मैं आपको एक सलाह देना चाहती हूँ कि इतना ओवर थिंक मत कीजिएगा, क्योंकि हर किसी में कोई ना कोई कमी होती है, बट उसके बावजूद वो पर्सन सक्सेसफुल होता है और वो पर्सन हमें अच्छे भी लगने लग जाते हैं। हर किसी कमी कमज़ोरी को हमें एक्सेप्ट करना है और उसकी अच्छी क्वालिटीज़ को हमने सराहना देनी है, ये बात हमेशा याद रखिएगा, क्योंकि जो आपका रिलेशन है बहुत इनोसेंट, बहुत लॉन्ग लास्टिंग रिलेशन है, बहुत लॉन्ग लास्टिंग रिलेशनशिप, एक जो पार्टनरशिप होती है, एक फ्रेंडशिप होती है, वो आपके अंदर, आप दोनों के अंदर बहुत ज़्यादा होगी एक दूसरे के लिए, केयर बहुत ज़्यादा होगी एक दूसरे के लिए। ये चाहे बिजनेस वर्ल्ड में, चाहे अपने वर्क स्पेस में, चाहे अपने प्रोफेशन में जितना मर्जी इमोशनलेस हों, बट आपके साथ ये पूरी लाइफ जो है पार्टनरशिप निभाएंगे ही निभाएंगे, और वो भी खुशी से निभाएंगे। ये ऐसे इंसान हैं। ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए आपको अगली वीडियो कौन सी देखनी है। और मेरे Instagram पे मुझे फॉलो भी कीजिए, मैं वहाँ पे daily guidance देती हूँ। और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye. Hello pile two, तो ये आपकी रीडिंग है कि आपकी arranged marriage होती है या लव मैरिज होती है, तो जल्दी से देखते हैं। ऑल राइट, अनएक्सपेक्टेड इनकम। तो सबसे पहली बात तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि जो आपके पर्सन होंगे ना, कार्ड देखती मुझे एकदम से रियलाइज़ होता है कि सबसे पहले तो ये जो अगर आप फीमेल हैं और ये वीडियो देख रही हैं तो आपके जो स्पाउस हो सकते हैं वो शायद ट्वेंटी सेवन ईयर्स के हो सकते हैं। एकदम से मुझे एक फीलिंग सी है कि ट्वेंटी सेवन ईयर्स के हो सकते हैं और ये काफ़ी अच्छा इनका फाइनेंशियल स्टेटस होगा और जो आप दोनों का रिलेशन होगा ना, बड़ा ही गिव एंड टेक का रिलेशनशिप है। एक अगर अगर एक इंसान दूसरे इंसान से प्यार करता है तो दूसरा इंसान भी उतना ही पहले इंसान को प्यार करेगा, तो मतलब इक्वल लव सा है। तो इस टाइप की सिचुएशन लग रही है। अब हम देखते हैं कि आपकी ARRANGED MARRIAGE होती है या लव मैरिज होती है टैरो कार्ड से। ऑल राइट, पाइल टू के लिए उनकी ARRANGED MARRIAGE होगी या लव मैरिज होगी? ARRANGED MARRIAGE या लव मैरिज? ऑल राइट, एक और कार्ड निकाल लेते हैं। ओके, मुझे ऐसा लगता है कि ये एक ARRANGED MARRIAGE है, मतलब एकदम से फीलिंग आ रही है कि ARRANGED MARRIAGE type of situation है। आप एक तरह से ना अपने आ, मतलब चाहे अगर आप जॉब करते हैं, अगर आपका कोई बिजनेस है, तो आप आराम से ऐसे बैठे हुए हैं, मतलब आप ये इधर उधर आप देख नहीं रहे हैं कि मैं कोई, आप खुद के लिए कोई पर्सन नहीं देख रहे हैं। मे बी आप अपनी फैमिली को कहते हैं कि आप मेरे लिए देखें, क्योंकि आप जो है ना बस इस तरह से सोचते हैं कि हाँ मुझे ऐसा स्पाउस चाहिए, हाँ इस उसमें ये क्वालिटी होनी चाहिए, हाँ ऐसा होना चाहिए। तो आप वो काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर, मे बी आप ओवर थिंक भी करते हो कि आप में आ, कि स्पाउस ऐसा होना चाहिए, स्पाउस की पर्सनालिटी ऐसे होनी चाहिए, वो अच्छे कपड़े पहनते हो, ये वो ये वो आपके मन में रहता है कि मेरा स्पाउस ऐसा हो वैसा हो। और जो आप बहुत ज़्यादा विश भी करते हो कि वो इस टाइम पे काश आपके साथ होते, या आपको कोई यू नो इंटुएशन हो जाए कि वो आपकी लाइफ में आने वाले हैं या क्या होने वाला है। आप ना सोचते बहुत हो उनके बारे में, आप फिज़िकली ढूंढते नहीं हो, क्योंकि आजकल तो कितनी सारी ऐप्स है, डेटिंग ऐप्स वगैरह, तो आप उस तरह के इंसान नहीं हो। आप अपनी फैमिली को कहते होगे कि मुझे एक यू नो ढूंढ के दो अच्छा रिश्ता, उस टाइप के आप पर्सन हो। आप बहुत ज़्यादा सोचते हो और आप इस बात में ज़रूर विश्वास करते होगे कि जैसा आप सोचते हो वैसा ही आप पाते हो, जैसा आप सोचोगे वैसा ही पाओगे। ये जो लाइन है ना, ये आपकी एक तरह से फिलॉसफी है जिसके ऊपर शायद आप चलते हो अपनी लाइफ में। तो आप अपने इमोशन से भी बहुत बहुत ज़्यादा कनेक्टेड इंसान लगते हो मुझे, बहुत ज़्यादा इमोशनली कनेक्टेड हो अपने आप से। आपको पता होता है कि अभी आप खुश हो, अभी आप उदास हो, अभी आप इरिटेट होने वाले हो तो आप एकदम कमरे में चले गए, अकेले आइसोलेट कर लिया अपने आप को कि आप दूसरों को अपने इमोशन की वजह से तकलीफ़ ना दो। काफ़ी इमोशनली इंटेलिजेंट आप खुद हो।
और जो आपकी होप्स और विशेस है ना, डिज़ायर्स हैं, वो ज़रूर फुलफिल होगी। इस स्टार कार्ड से मुझे पता लग रहा है। और साथ ही साथ इस ये सन कार्ड मुझे बताता है कि बहुत ज़्यादा आपके अंदर माइंड की क्लैरिटी है कि आपको आगे क्या करना है। तो आप काफ़ी सुलझे हुए इंसान मुझे लगता है। हाँ, आप ना बहुत मतलब आपको काफ़ी वेट करना पड़ रहा है कि कब वो इंसान मेरी लाइफ में आएगा, बट आप स्टिल डटे हुए हैं कि आप हार नहीं मान रहे, आप खुद जाके you know ढूंढ नहीं रहे हो उस इंसान को। आपको पता है कि वो इंसान आपके जब टाइम आएगा उस अकॉर्डिंग वो इंसान भी आ जाएगा। मुझे बहुत ज़्यादा लगता है इस कार्ड के थ्रू और सन कार्ड के थ्रू भी और द क्वीन ऑफ कप से भी कि ये एक arrange marriage type of situation होने वाली है। मे बी आपके पेरेंट्स ही ढूंढे। हम एक और कार्ड निकाल लेते हैं। एग्जैक्टली आपके पेरेंट्स ही आपके लिए रिश्ता ढूंढेंगे, आपके लिए एक अच्छा रिश्ता ढूंढेंगे, एक अच्छे घर में रिश्ता ढूंढेंगे, क्योंकि वेल्थ जो होगी ना वो काफ़ी ज़्यादा होगी इस पर्सन के साथ, इस पर्सन के पास जिनसे आपकी शादी होगी। और आप ख़ुद भी मुझे लगता है काफ़ी अच्छे घर से बिलोंग करते हैं और काफ़ी you know luxuries में पले बड़े हैं। तो मुझे उस टाइप की भी यहाँ पे फीलिंग आ रही है कि आप काफ़ी ज़्यादा, आप खुद फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा स्टेबल हैं और काफ़ी अच्छा आपका घर है, आपके पेरेंट्स आपकी खुशी के बारे में काफ़ी सोचते हैं और काफ़ी हैप्पी फैमिली हो आप अभी भी। और मतलब काफ़ी आपके पेरेंट्स आपके लिए सपोर्टिव है। आप कोई भी काम करना चाहते हो वो आपके पेरेंट्स आपको कहते हैं हाँ बच्चे ज़रूर करो, ये वो हमेशा कहते हैं कि आगे बढ़ो, ज़रूर करो, और वो रिश्ता आपके लिए खुद ढूंढेंगे। बट हाँ, थोड़ा आपको मुश्किल लग रहा होगा वेट करना, बट जो वो रिश्ता ढूंढेंगे काफ़ी अच्छा होगा। और ये पूरी arrange marriage type of situation मुझे यहाँ पे लग रही है। एक और कार्ड हम पुल कर लेते हैं। ऑल राइट, मुझे ऐसा लगता है कि जो जिस पर्सन के साथ आपकी शादी होने वाली है वो जो पर्सन होंगे ना, वो ऐसे इंसान शायद हो सकते हैं जो कहीं आप जिस सिटी में आप रहते हो वहाँ ना रहते हो, वो कहीं डिफरेंट जगह पर रहते होंगे। मतलब अगर आप फॉर एग्जांपल चंडीगढ़ में रहते हो तो मे बी ये पर्सन दिल्ली, मुंबई ऐसे जगहों पे रहते हैं जहाँ पे मतलब टू थ्री किलोमीटर से तो ज़्यादा ही डिस्टेंस है। तो आपकी शादी आपकी लोकेलिटी में नहीं होने वाली है, आपको पेरेंट्स का घर छोड़ के कहीं दूर ही जाना पड़ेगा। तो ऐसा ये रिश्ता होगा। बहुत ज़्यादा ना मुझे वार्मथ, पॉजिटिविटी की यहाँ पे फीलिंग आ रही है। बहुत अच्छी लाइफ जो है, अभी भी आप काफ़ी अच्छी लाइफ जी रहे हैं और आगे भी आप बहुत बहुत अच्छी लाइफ जीने वाले हैं, क्योंकि जो आपके स्पाउस होंगे ना वो आपकी हर मटीरियलिस्टिक विश तो हर एक पूरी करेंगे ही करेंगे। एक हम और देख लेते हैं कि वो उनका बिहेवियर कैसा होगा, मतलब शादी के बाद वो आपसे कैसा बिहेव रखेंगे। उनका शादी के बाद अगर कई बार होता है कि हम जब शादी कर लेते तो पर्सन एकदम ही चेंज हो जाता है, थ्री सिक्सटी चेंज आते हैं, कि उनका बिहेवियर कैसा होगा आपके लिए शादी के बाद।
दो कार्ड निकल आए, कोई बात नहीं। तो नाइट ऑफ स्वॉर्ड और किंग ऑफ पेंटिकल्स, सबसे पहली बात ये मैंने जैसा कहा ना कि वो 27 इयर्स के हो सकते हैं, तो ऑफ कोर्स जो आप शायद खुद 22, 23 की हों या उससे मतलब आपकी एज जो होगी ना आपके स्पाउस से छोटी होगी, आपके स्पाउस आपसे बड़े होंगे। और अगर आप मेल देख रहे हैं तब भी ये सिचुएशन हो सकती है कि आपकी जो एज हो आपके स्पाउस से कम हो, आपके स्पाउस आपसे सालों में थोड़े बड़े हों। और जो आपके स्पाउस होंगे वो बहुत ही मैच्योर फिगर होंगे, फैमिली ओरिएंटेड होंगे, एक फादरली फिगर होंगे, बहुत ज़्यादा ना पैसों की अहमियत करने वाले होंगे, फिजूल खर्ची नहीं करते, ये चीज़ उनमें बहुत ज़्यादा है। और बहुत केयरिंग, बहुत नरिशिंग पर्सन होंगे जो भी होंगे, और इमोशनली वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होंगे। कई बार हम आजकल कोई वैसे आजकल तो चलो डिस्कस करने लग गए लोग about anxiety and all, but पहले के टाइम पे लोग कह देते थे कि अरे ये तो ड्रामा कर रही है या ये तो ड्रामे कर रहे हैं, मतलब ऐसा कहते हैं। अगर आप रोने लग जाओ तो it is called drama in our society. पर ये जो पर्सन होंगे ना उसको ड्रामा ना समझकर उसे स, आपको सम, आपको समझने की कोशिश करेंगे और समझेंगे भी, क्योंकि कई बार आपके खुद के इमोशन पे हमारा बस नहीं चलता है कि हम एकदम कुछ ना कुछ फील करने लग जाते हैं, और अगर हम उस फीलिंग को अपने पार्टनर को बता देते हैं, कई बार पार्टनर उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते, बट ये बहुत एक्सेप्टेबल पर्सन है, ये आपको बहुत अच्छे से अपनाएंगे, एक आपके लिए एक अच्छा इन्वायरमेंट क्रिएट करेंगे जहाँ पे आपको ऐसी फीलिंग ही ना आए कि एंजाइटी की फीलिंग ही ना हो, और आपकी फीलिंग को समझेंगे। और ये आपकी तरफ ना बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, मे बी ये अपनी कोई जगह शिफ्ट कर रहे हो, आपकी आपकी तरफ शायद वो इस टाइम पे ट्रैवल भी कर सकते हैं, मे बी आपकी तरफ ये पर्सन आ रहे हैं या आने वाले हैं, तेज़ी से आने वाले हैं। इनफैक्ट काफ़ी जल्दी आपको ये रिश्ता मिल सकता है अपनी लाइफ में, और ये जो पर्सन होंगे आपको इनके साथ कहीं दूर ही शिफ्ट होना पड़ेगा, ऐसी सिचुएशन मुझे लग रही है। तो पाइल टू ये थी आपकी रीडिंग। होप सो आपको पसंद आई। अगर आपको पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ओके? और इस वीडियो को लाइक भी कीजिए और नीचे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट्स भी कीजिए आपको अगली कौन सी वीडियो देखनी है या कोई सजेशन। और Instagram पे मुझे फॉलो कीजिए क्योंकि मैं वहाँ पे डेली टैरोट गाइडेंस देती हूँ। All right, see you next time.
Right pile three, sorry to disturb your reading. जो पाइल थ्री ने आपने ग्रीन स्टोन चूज़ करा था, I don't know how shoot के टाइम मैंने गलती से वाइट स्टोन वहाँ पे रख दिया। ये आप ही की रीडिंग है पाइल थ्री, ग्रीन स्टोन वालों की ही ये रीडिंग है। I apologise for my mistake and I hope so in future ऐसा कभी ना हो। ग्रीन स्टोन वाली की ये रीडिंग है, सो एंजॉय your reading.
पियू बोले पिया बोले क्या ये बोले जानू ना।
जिया डोले हौले हौले, क्यों ये डोले जानो ना। दिल की। आप पाइल नंबर थ्री की रीडिंग कराने आए हैं? ओ <laughs> चलिए तो शुरू करते हैं पाइल नंबर थ्री की reading. I just got distracted. <laughs> सीधा ही मैरिज कार्ड आया, वाह। <laughs> आपकी जो ये तो बात हमें पता ही है that you are destined to to get married, you are destined to get a marriage which is very very traditional if you are a Hindu. तो आपकी जो शादी होगी प्रॉपर हिंदू स्टाइल से होगी। अगर आप पंजाबी हैं तो प्रॉपर पंजाबी वे में आपकी एकदम वेडिंग होगी, मैरिज फंक्शन होंगे, रिचुअल्स होंगे, जो भी होगा बहुत एक कल्चरल ट्रेडिशनल वे में होने वाला है। तो हम देखते हैं आपकी ARRANGED MARRIAGE है या लव मैरिज है, कैसी, कहाँ आप मिलेंगे अपने स्पाउस से, क्या सिचुएशन है, मतलब क्या होने वाला है, किससे शादी होगी, ARRANGED MARRIAGE है, लव मैरिज है, tarot. Alright, okay, alright, we have five of cups, king of pentacles, the fool, king of swords. तो मुझे ये एक कार्ड और निकाल लेते हैं। ऑल राइट, मुझे ना काफ़ी काफ़ी ज़्यादा ये एक बोथ काइंड ऑफ सिचुएशन है। लव जिसको हम कहते नहीं है कि एक love cum arrange type of situation है, उस टाइप की मुझे सिचुएशन लग रही है। इस वजह से एक और कार्ड प्लीज़ टैरो, एक कार्ड और <laughs> बिकॉज ये love cum two of pentacle again, कि two of pentacle is about you know juggling, it's about कि दो तरह या दो सिचुएशन बता रही है कि टू ऑफ पेंटिकल से मुझे एक चीज़ बिल्कुल क्लियर हो चुकी है, ये लव कम ARRANGED MARRIAGE लग रही है। यहाँ पे जो फैमिली है वो कहती है कि इस इंसान से शादी करो, आपका जो दिल कहता है वो भी यही कहता है कि आप इस इंसान से शादी करो। मे बी ऐसा हो सकता है कि आप इस इंसान से पहले मिल चुके हो, मे बी आप कहीं ट्रैवल कर रहे थे और ये भी आपके साथ ट्रैवल ही कर रहे थे। मे बी आप कहीं जॉब में हो, एक ऐसे प्रोफेशन में हो जहाँ पे आप ट्रैवलिंग करने गए हों और आपके वर्क स्पेस में ही ये पर्सन हो और ये भी उस टाइम आपके साथ ट्रैवल कर रहे हों और कुछ ट्रैवलिंग से रिलेटेड हो सकता है कि आप ट्रैवल करते टाइम एक दूसरे से कांटेक्ट में आए हों और उसके बाद आपके जब आपके पेरेंट्स आपके लिए कोई रिश्ता ढूंढ रहे थे तो ये पर्सन आपके एकदम सामने आ गया। आपके पेरेंट्स ने आपको ये फ़ोटो दिखाई कि ये पर्सन से आप मिलो, ये इंसान शायद आपके लिए हो सकते हैं और ये वही पर्सन निकले जो जिनको आप पहले से ही जानते थे। तो उस टाइप का मुझे ये सिनेरियो लग रहा है।
ऐसा हो सकता है कि आप अभी अपनी लाइफ में ना काफ़ी ज़्यादा एक ऐसे फेज़ में हो जहाँ पे आप ना नेगेटिविटी ज़्यादा देख रहे हो अपनी लाइफ में एज़ कंपेयर टू पॉजिटिविटी। ऐसा भी हो सकता है कि आप शादी के लिए अभी तैयार ही ना हो। ऐसा हो सकता है कि आपको ऐसा लगता हो कि शादी कर ली तो ये प्रॉब्लम है, मतलब आपकी इंडिपेंडेंस ख़त्म हो जाएगी, आप किसी पे डिपेंडेंट नहीं होना चाहते, शादी कर ली तो you know आपको फैमिली के बारे में ज़्यादा सोचना पड़ेगा, ये वो ये वो आपके अंदर बहुत ज़्यादा चल रहा है कि मैं शायद शादी मैं शादी करना नहीं चाहता या करना नहीं चाहती और मैं इंडिपेंडेंट रहना चाहती हूँ, मेरे को अपने मन का मालिक बने रहना है। तो मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि आपकी देखो शादी तो होके रहेगी, <laughs> वो कोई नहीं रोक सकता, शादी तो आपकी होके रहेगी। और जिस इंसान के साथ होगी ना, वो इंसान सबसे पहली बार ट्रैवल करने का बहुत शौकीन, ट्रैवल करने का बहुत ज़्यादा शौकीन होगा। वो जो उनको ट्रैवल करना इसलिए बहुत, मतलब अगर वो नाइन टू फाइव जॉब भी करते हो ना तो भी वो सैटरडे संडे या जब भी उनकी हॉलीडे आती है तो ये ऐसे इंसान होंगे जो घूमने निकल जाया करेंगे। मतलब ये वेट नहीं करते कि तीन चार छुट्टियां आए तो मैं कहीं घूमने जाऊं, नहीं, ये दो दिन में भी घूम के मंडे को ऑफिस आने वाले इंसान हैं। तो ये ट्रैवल करने के बहुत शौकीन है। साथ ही साथ इन ये ना एक इनके अंदर जैसे एक बच्चा है अंदर, इनर चाइल्ड है जो घूमने फिरने का बहुत ज़्यादा शौकीन है। हर एक बोरिंग सिचुएशन को भी एक अच्छी सिचुएशन बनाना जानते हैं, एक बहुत वंडरफुल सिचुएशन बनाना चाहते हैं बोरिंग से बोरिंग सिचुएशन को भी। ऐसे इंसान है। जब प्रोफेशनल काम, मतलब अपने प्रोफेशन में ये काफ़ी ज़्यादा कट थ्रोट है, इमोशनलेस है, बट जब ये खेलने के टाइम पे ये पूरा एंजॉय करते हैं, काम के टाइम पे पूरा सीरियस होते हैं। काफ़ी ज़्यादा ना एक ऐसे पर्सन भी हैं ये जो मेडिटेशन में बहुत बिलीव करते हो, जो स्पिरिचुअलिटी में बहुत ज़्यादा बिलीव करते हो, गॉड फियरिंग हो और मतलब सेल्फ अवेयरनेस इन्हें बहुत ज़्यादा है। और इनको अपनी लाइफ का पर्पस भी पता है कि मुझे ये बनना है या मुझे ये करना है, बहुत क्लियर है उस चीज़ के बारे में। ये काफ़ी एक फैमिली पर्सन भी है। ये नहीं है कि इनको सिर्फ अपनी पड़ी है कि इनको ट्रैवल करना है तो मुझे ट्रैवल ही करना है, मुझे अपने काम पे ध्यान देना है तो मुझे काम पे ही ध्यान देना है, तो उस टाइप के पर्सन ये बिल्कुल भी नहीं है। ये फैमिली ओरिएंटेड पर्सन भी है। और ये अगेन एनिमल लव, मतलब इनमें जो इमोशंस है ना काफ़ी well balance, emotionally intelligent person है। ये बहुत केयरिंग है। पेट्स, इन पेट्स का इनको बहुत ज़्यादा शौक हो सकता है, शायद इनके ये एक पेट ओनर हो सकते हैं, डॉग हो इनके पास, ऐसा मुझे लगता है। और काफ़ी ज़्यादा नर्चरिंग है, बहुत केयरिंग पर्सन है और काफ़ी अपने काम में फास्ट हैं। ऐसा हो सकता है कि ये आपकी लाइफ में जल्दी आ, मतलब काफ़ी जल्दी आ रहे हों।
मे बी ऐसा हो सकता है ये जो सिचुएशन है, ये आपके जो पार्टनर है अभी आपकी तरफ जल्दी जल्दी ट्रैवल कर रहे हों, आपकी तरफ ये आ रहे हैं, ज़रूर आ रहे हैं, ये मुझे देखने को मिल रहा है। और आपकी शादी भी मुझे लगता है कुछ ही टाइम में हो सकती है, मे बी टू, टू इयर्स के अंदर आपकी शादी हो सकती है, मुझे ऐसा लग रहा है टू टू थ्री इयर्स में आपकी शादी हो सकती है, क्योंकि मेरे को एकदम नंबर टू दिखा और नंबर थ्री दिखा, तो दो तीन सालों में आपकी शादी हो सकती है। ये पर्सन आपकी तरफ जल्दी से आ रहे हैं और ऐसा नहीं है कि मतलब आप इन्हें जब आपके पेरेंट्स आपकी तरफ इनका रिश्ता लेके आएंगे तो आप इन्हें जानते नहीं होगे, आप इनको काफ़ी मतलब कुछ महीने तक, छः सात महीने से जानते होगे इस इंसान को, उसके बाद ही ये रिश्ता आपके पास आएगा। तो ये इसकी मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही है। आप शायद इस कंफ्यूजन में ज़रूर रहें कि मैं शादी करूं या ना करूं, मेरे को कैसे मैं सब कुछ संभालूंगी, मैं अपनी जॉब या अपना करियर साथ ही साथ एक फैमिली कैसे संभालूंगी। ये आप शायद शुरू में मतलब या फिर अभी भी ये सोचते होगे, और शादी के बाद भी आप थोड़ा स्ट्रगल करेंगे, क्योंकि जब हम शुरू शुरू में जो चीज़ें होती हैं ना, हमें काफ़ी स्ट्रगल लगता है, but as the time passes वो स्ट्रगल कम हो जाती है, वो स्ट्रगल रहती ही नहीं है, काफ़ी इजी हो जाती है हर चीज़। बट हाँ, शुरू में मैं थोड़ा स्ट्रगल देखती हूँ, शादी से पहले भी आपको थोड़ा जगल करना पड़ सकता है, क्योंकि जो भी ये शादी है काफ़ी एक्स्ट्रावेगेंट शादी है, तो उस एक्स्ट्रावेगेंट शादी को मतलब कंप्लीट करने के लिए आपको काफ़ी शॉपिंग <laughs> जाना पड़ता है और साथ ही साथ अपने काम पे भी ध्यान देना पड़ता हो, क्योंकि एक शादी ऐसी वैसी शादी नहीं है, ये पूरे रस्मों रिवाज़ों के साथ होने वाली शादी है और काफ़ी मेमोरेबल शादी होगी, हर कोई आपकी शादी को याद रखेगा, ऐसी मुझे इसमें मतलब फीलिंग आ रही है और टैरेट ये बता रहे हैं। But don't worry, don't make yourself मतलब इतना भी कंफ्यूज मत करो अपने आप को कि ना वो आपको काफ़ी ज़्यादा इमोशनली ही हर्ट करने लग जाए। ओवर थिंक मत कीजिए, नेगेटिविटी मत, मतलब अपने अंदर नेगेटिव थॉट्स मत लेके आइए, पॉजिटिव चीज़ों की तरफ देखिए, क्योंकि पॉजिटिव चीज़ें भी लाइफ में बहुत सारी हैं आपके पास और आप पॉजिटिव जगह पर अपना ध्यान लगाइए। मे बी अगर आप अभी ये सोचते हो कि आप इंडिपेंडेंट हो और शादी के बाद आप काफ़ी मतलब डिपेंडेंट हो सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा आपको रिस्ट्रिक्शन लग सकती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस पर्सन के भी आप जैसे ही शौक़ है, इस पर्सन को भी इंडिपेंडेंस बहुत अच्छी लगती है। तो कीप इन माइंड, जो भी ये पर्सन होंगे आपके, आपको किसी चीज़ के लिए नहीं रोकेंगे। तो ये अपने दिमाग से नेगेटिविटी हटा दीजिए। तो पाइल नंबर थ्री, ये थी आपकी रीडिंग। आपकी love cum arrange marriage kind of situation लग रही है। Don't worry, everything will be fine. Okay pile three, तो ये थी आपकी रीडिंग। होप सो आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर यहाँ से नहीं जाना। All right, subscribe to my channel, like this video और कमेंट भी कीजिए कि आपको नेक्स्ट वीडियो कौन सी देखनी है, सजेशन दीजिए कोई और।
और साथ ही साथ मुझे Instagram पे फॉलो भी कीजिए। पर्सनल रीडिंग अगर आपने मुझसे करानी है तो उसकी डिटेल्स जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आपने सिर्फ मुझे ईमेल करना है और बाकी सारी डिटेल्स हम बाद में डिस्कस करेंगे। ऑल राइट गाइज, तो see you everybody, see you in my next video. Bye bye.